Hello, I am Sunil Guleria और इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि हमारे पास unary operators भी हैं। तो we want to discuss now in this video about unary operators. अब ये जो unary operators हैं, हम जानते हैं क्योंकि हमने ऑपरेटर्स जब डिस्कस किए थे तो हमने कहा था कि यूनरी का मतलब है वन, और ये जो unary operators होंगे इसमें क्या होगा कि जो ऑपरेटर है उसको परफॉर्म करने के लिए, ऑपरेटर को परफॉर्म करने के लिए कितने ऑपरेंड्स की ज़रूरत होगी, दैट इज़ वन ऑपरेंट। तो अब ये unary ऑपरेटर हमारे पास जो हैं वो कितनी तरह के हैं, तो मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ दिस इज़ फॉर C, लेकिन जैसे मान लो आपने कोई भी लैंग्वेज सीखनी है और आप ऑपरेटर सीखना चाहते हैं तो आप बस C वर्ड को इग्नोर करेंगे तो आपको लगेगा कि ये ऑपरेटर्स अप्रॉक्सीमेटली सारी लैंग्वेजेस में सेम है। जैसे ये C में, C प्लस प्लस में, जावा में, इवन PHP में, फिर आप चले जाएं जावा स्क्रिप्ट में, सो बहुत सारी लैंग्वेजेस के लिए ऑपरेटर सेम रहने वाले हैं। तो आप इन वीडियोस को स्टडी कर सकते हैं और देख सकते हैं ताकि आपको बाकी में भी ये ऑपरेटर्स हेल्प करें। तो now we have to discuss about unary operators, and unary operators जो हैं वो दो तरह के होते हैं हमारे पास। एक को हम कहते हैं इंक्रीमेंट ऑपरेटर, तो आप उसको इंक्रीमेंट ऑपरेटर लेके चल सकते हैं, और जो दूसरा हमारे पास जो सेकंड कैटेगरी होती है आ, उसको हम कह सकते हैं डिक्रीमेंट ऑपरेटर। और ये C में तो बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाले हैं, तो आप इसको डिक्रीमेंट ऑपरेटर भी कह सकते हैं। जो इंक्रीमेंट ऑपरेटर है उसके लिए जो सिंबल यूज़ किया गया है वो है प्लस प्लस सिंबल, और जो डिक्रीमेंट ऑपरेटर के लिए सिंबल यूज़ किया गया है दैट इज माइनस माइनस. तो सबसे पहला तो हमारे पास नॉलेज आ गया है कि जो इंक्रीमेंट ऑपरेटर होता है या unary ऑपरेटर जो होता है वो प्लस प्लस जो है वो unary ऑपरेटर है, माइनस माइनस भी unary ऑपरेटर है, और जो प्लस प्लस है that is increment operator, and increment operator है तो नो डाउट ये इंक्रीज करेगा वैल्यू ऑफ ऑपरेंड, पर कितना इंक्रीज करेगा that is how much it will increase the value of operand. So it will increase the value of operand by one and here it will decrease the value of operand by one. Uh, अभी हम थोड़ा सा और डिस्कस करेंगे, लेकिन फिर जब हमने इंक्रीमेंट ऑपरेटर को स्टडी किया तो हमें लगा कि यार ये जो इंक्रीमेंट ऑपरेटर है इसकी भी फर्दर टू टाइप्स हैं, और जो इसकी फर्स्ट टाइप है वो हम ले लेंगे कि आप कह सकते हैं उसको post increment operator, post increment operator. और जो दूसरी कैटेगरी हम ले सकते हैं वो है pre increment operator, pre increment operator. अब ये पोस्ट इंक्रीमेंट ऑपरेटर और pre increment operator we have to discuss about it. और अगर हम यहाँ पर डिस्कस करें तो हमारे पास यहाँ पर भी ये दो कैटेगरीज होनी चाहिए, तो ये भी सेम हमारे पास कैटेगरीज होनी चाहिए। एक को हम क्या कहने वाले हैं, एक को हम कहने वाले हैं पोस्ट डिक्रीमेंट ऑपरेटर, एंड जो दूसरा हो जाएगा हमारे पास वो प्री डिक्रीमेंट ऑपरेटर होगा। अब इनके लिए ये हम कैसे रिकॉग्नाइज करेंगे कि पोस्ट जो है या पोस्ट इंक्रीमेंट ऑपरेटर है वो कैसा है, तो जो आपका ऑपरेंड है, मान लो यहाँ मैंने एन लिया है, ये कि नम है, और आपने अगर ये ऑपरेटर लगाया आपने नम प्लस प्लस, तो यहाँ आपने नोटिस करना है कि ये जो प्लस प्लस आपने लगाया है ये ऑपरेंड के बाद में लगाया है। सो पोस्ट का मीनिंग भी हमारे पास क्या होता है, बाद में होता है। तो आप यहाँ नम प्लस प्लस मीन ये वाला जो है, यहाँ पर जो हमने ये प्लस प्लस ऑपरेटर यूज़ किया है ये हमारा पोस्ट इंक्रीमेंट है। ये इसकी रिकॉग्निशन है कि जब ये ऑपरेंड के बाद में लगा होता है तो ये पोस्ट इंक्रीमेंट होता है। और प्री में हमारे पास क्या होने वाला है, प्लस प्लस नम, अगर कुछ ऐसा आपको दिखे तो आप कहेंगे कि यहाँ ये जो प्लस ऑपरेटर लगा है ये प्री इंक्रीमेंट है। ये सिर्फ रिकॉग्निशन है। अब इनमें क्या डिफरेंस होता है we have to discuss. Post decrement है तो वही है हमारे पास नम माइनस माइनस हम कहेंगे, और प्री डिक्रीमेंट है तो माइनस माइनस नम अगर कहीं आपको दिखता है तो आप कहेंगे ये प्री डिक्रीमेंट है और ये पोस्ट डिक्रीमेंट है। अब अगला क्वेश्चन हमारे ब्रेन में आता है कि ये जो प्लस प्लस है, जो पोस्ट है और ये जो प्री वाला है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो इसके डिफरेंस को समझने के लिए भी हमें एग्जांपल लेनी पड़ेगी, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया था कि जब हमने प्लस प्लस को डिस्कस किया कि ये जो प्लस प्लस है it in, it increases the value of operand by one. लेकिन फिर जब हमने आगे देखा तो हमें लगा कि यहाँ तो दो ऑपरेंड, हमारे पास दो डिफरेंट टाइप्स के ऑपरेटर्स आ गए हैं, और जब हम इन ऑपरेटर्स की बात करते हैं तो हमारे पास ये पता होना चाहिए कि इसमें डिफरेंस क्या है और इसमें डिफरेंस क्या है। तो post increment and pre increment means post increment में अपने अपने ब्रेन में ये थॉट पक्का रखनी है कि इंक्रीमेंट जो है वो बाद में हो रहा है। इस सेंस को आप ब्रेन में पक्का रखें। पोस्ट इंक्रीमेंट मीन्स इंक्रीमेंट बाद में और प्री इंक्रीमेंट मीन्स इंक्रीमेंट पहले। अब ये पहले और बाद का क्या चक्कर है उसको देखने के लिए भी हमें एक छोटा सा कोड लिखेंगे और उस कोड को हम ड्राई रन करेंगे, उसको हम रन करके देखेंगे। Then we will try to understand the difference between pre and post increment operator.
Uh, आप सोचें कि आपके पास ऊपर आपने, I am going to write the code, so hash include आप यूज़ करते हैं, hash include and then S T D I O dot H. आपने ये हेडर फाइल लगाई है बिकॉज हमें जनरली सारे प्रोग्राम्स में ये लिखनी पड़ती है। It includes your print F and scan F. S T D I O dot H आपने यूज़ किया, उसके बाद you can write your main, you can start your main. और ये हम कोड लिख रहे हैं to understand the difference between pre and post increment operator. So अभी आपने क्या करना है कि यहाँ पर आपने एक वेरिएबल ले लेना है। Let's suppose that is int num, हमने एक नम लिया, उसको you can assign the value also, num is equal to let's suppose 10, and here you have to write, you have to use even the post increment operator, that is I am using num plus plus, and after this you can print the value of num. So we are using the printf to print the value, that is percentage d, and then comma, we are going to display here the value of num, and here we are going to close this program. And, uh, simultaneously here in the other side, what we have to do, we have to write, uh, mostly the same type of program, same program, लेकिन हमने उसमें छोटी-छोटी चेंजेस करनी है। तो आप ये यूज़ करें S T D I O dot H and then void then main. आप बिल्कुल कंसंट्रेशन के साथ इसको देखते रहें। उसके बाद हम इसकी आउटपुट भी लिखेंगे। तो हमने इसमें भी वही किया है, इंट नम लिया हमने and then num is equal to 10 लिखा है हमने और इसमें वैल्यू असाइन की है। और हम ये जो आगे यूज़ कर रहे हैं वो प्लस प्लस नम यूज़ कर रहे हैं। इस बार हमने जो यहाँ ऑपरेटर यूज़ कर दिया है वो प्लस प्लस यूज़ किया है, तो इसमें प्री हो गया, और जो यहाँ पर हमने यूज़ किया है वो पोस्ट यूज़ किया है। This is only the difference. And after this we want to print the value of this num, so we are going to use printf and then double quotes में हम percentage d comma and then हम num की वैल्यू को प्रिंट कर रहे हैं, सेमीकोलन लगा देंगे और आपका मेन जो है वो यहाँ क्लोज हो जाता है। अब हमने करना है क्या है कि अब हमने इसकी एग्जीक्यूशन करनी है, और एग्जीक्यूशन करनी है तो हमें ड्राई रन, अ, करने की ज़रूरत है। हम ड्राई रन कर सकते हैं और ड्राई रन करेंगे तो आपका ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा, वॉइड मेन में एग्जीक्यूशन आएगी। देन इंट नम जब करेंगे तो होगा क्या, आपके लिए एक मेमोरी ब्लॉक रिजर्व होगा, लेट्स सपोज नम, और उसके बाद नेक्स्ट स्टेटमेंट आएगी नम इज इक्वल टू 10, तो उस नम में वो 10 स्टोर करेगा। उसके बाद वो इस स्टेटमेंट पे आएगा और यहाँ क्या है कि नम के साथ हमारे पास क्या लगा हुआ है, plus plus, and this plus plus is known as the post increment operator. And हम जानते हैं कि ये जो पोस्ट इंक्रीमेंट ऑपरेटर है ये अपने ऑपरेंड में क्या करता है, इंक्रीमेंट बाई 1। तो इंक्रीमेंट बाई 1 जो होगा तो 10 की जगह यहाँ क्या आ जानी चाहिए, वैल्यू 11 हो जानी चाहिए, दैट्स इट।
चलो let us सी। तो इसकी वैल्यू 11 हो गई है अकॉर्डिंग टू the statement. उसके बाद ये एग्जीक्यूशन पॉइंट आगे चलता है क्योंकि सीक्वेंस में एग्जीक्यूशन होती है। ये इस प्रिंटफ को चलाएगा और हम जानते हैं कि प्रिंटफ कैसे काम करता है। यहाँ हमने नम लिखा हुआ है, तो नम में क्या वैल्यू पड़ी है हमारे पास, that is 11। तो ये क्या करेगा कि जो नम की वैल्यू है उसको यहाँ सब्सटीट्यूट करेगा और जब ये वैल्यू सब्सटीट्यूट होगी तो यहाँ 11 आ गया और उसके बाद ये उसको प्रिंट करेगा। इसका मतलब है कि इस केस में आपकी जो आउटपुट आएगी वो स्क्रीन के ऊपर, आपकी आउटपुट स्क्रीन के ऊपर 11 आपकी आउटपुट आएगी। अब अगर आप इस कोड को एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, मेन तक आएगा, इंट नम है, इस केस में भी आपके पास एक मेमोरी ब्लॉक बनेगा जिसको हम नम कहते हैं और उसके बाद num is equal to ten है तो उसमें 10 जो वैल्यू है वो स्टोर हो जाएगी। उसके बाद यहाँ अगर आप ध्यान दें प्लस प्लस नम है और ये जो हम वीडियोस बनाते हैं these videos are for the beginners and beginners means कि उनके लिए ये लैंग्वेज नई है तो उनको बड़ी कंसंट्रेशन और ध्यान से सुनना पड़ता है। तो आपने भी ध्यान से देखना है कि यहाँ प्लस प्लस लिखा हुआ है, हमने यहाँ प्री इंक्रीमेंट ऑपरेटर लगाया है, लेकिन हम जानते हैं कि जो इंक्रीमेंट ऑपरेटर है वो अपने ऑपरेंड में वैल्यू का इंक्रीमेंट करता है लेकिन बाई वन। तो इस केस में भी वो नम की वैल्यू जो है वो इंक्रीज करेगा बाई वन और नम की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, 11। उसके बाद एज पर दी इंस्ट्रक्शंस की सीक्वेंशियल एग्जीक्यूशन होती है तो वो नेक्स्ट स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करेगा। नेक्स्ट स्टेटमेंट में हमने वही लिखा है, तो यहाँ ये नम की वैल्यू पिक करेगा, नम की वैल्यू 11 है और नम की वैल्यू जो 11 है उसको यहाँ सब्सटीट्यूट करेगा। तो ये तो बिल्कुल आ, हमारी लेफ्ट हैंड साइड वाला जो प्रोग्राम है उसी की तरह आउटपुट आने वाली है। तो यहाँ पर 11 डिस्प्ले करेगा, तो इसका मतलब है कि इस केस में भी हमारे पास जो आउटपुट आएगी स्क्रीन के ऊपर वो 11 आएगी। अब इतना सब कुछ डिस्कस करने के बाद हमारे ब्रेन में ये चल रहा है कि चाहे आप इस कोड को लिखें, चाहे आप इस कोड को लिखें, मींस चाहे हम ये प्लस प्लस नम यूज़ कर रहे हैं, चाहे हम यहाँ पर ये नम प्लस प्लस यूज़ कर रहे हैं, दोनों के केस में ही हमारे पास जो आउटपुट आ रही है वो सेम आ रही है। It means दोनों के केस में ये इंक्रीमेंट बाय वन कर रहा है। सो, अब इन दोनों में फ़र्क क्या है, तो आपने ये माइंड में रखना है कि जब हम इस ऑपरेटर को आ, अकेला यूज़ करते हैं, मींस हम एक यहाँ पर ये जो ऑपरेंड है हमारे पास ये अकेला ऑपरेटर को यूज़ कर रहा है, तो चाहे प्लस प्लस आप पोस्ट इंक्रीमेंट लगाएं या प्री लगाएं, दोनों में कोई फ़र्क नहीं है। तो अब इसमें डिफरेंस कब आता है, जब हम इसको कहीं ना कहीं एक्सप्रेशन में यूज़ करते हैं जिसमें हमारे पास दो ऑपरेटर्स भी इंक्लूड हो जाते हैं, वहाँ इसका डिफरेंस आना है। उसको समझने के लिए मैं इसी प्रोग्राम में चेंजेस कर देता हूँ। आपने एक और वेरिएबल लेना है, I am going to write that in different colour. आप यहाँ पर कोई और कलर ले लें, मेरे ख्याल से ब्राउन will be better, या मैं इस केस में रेड लिखता हूँ और उस केस में मैं ब्लैक से लिख दूँगा। यहाँ आपने क्या करना है, एक और वेरिएबल लेना है। मान लो आपने इंट लिया है, इंट करके पी कर लो आप। सो इंट पी किया तो एक और हमारे पास यहाँ पर मेमोरी ब्लॉक बन जाएगा पी का। और अब हम क्या करने वाले हैं, यहाँ ये जो कोड आपने लिखा है, यहाँ हम p is equal to num plus plus लिखने वाले हैं। इस कोड को मैं यहाँ सेपरेट लिख रहा हूँ कि ये लाइन आपकी इससे रिप्लेस हो जाएगी, p is equal to and then num plus plus. ये हमने चेंज कर दिया। अब आप इस एक्सप्रेशन में नोटिस करेंगे कि यहाँ क्या होने वाला है। तो ये नया आ गया जो इसकी जगह हमने यूज़ किया है, और यहाँ हमने ये सेम रखना है, लेकिन एक स्टेटमेंट हमने और ऐड कर देनी यहाँ print f, because now in this case we want to display percentage d comma then we want to display the value of p also. अब इस केस में जब आप इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो आपके पास डिफरेंस आने वाला है। तो हम पहले तो इसको एग्जीक्यूट कर लेते हैं, फिर हम राइट हैंड साइड वाले प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेंगे। तो आप ये लेके चले, इंट पी है आपके पास, पी नाम की मेमोरी ब्लॉक रिजर्व हो गया, इंट नम है आपके पास, एक नम नाम का मेमोरी ब्लॉक रिजर्व हो जाएगा और अभी उसमें मान लो कोई वैल्यू नहीं होगी। फिर नेक्स्ट थर्ड स्टेटमेंट में जब जाएगा तो नम यहाँ जो लिखा है num is equal to ten, तो नम में यहाँ वैल्यू स्टोर हो जाएगी और आपने उसको लेके चलना है कि उसमें टेन वैल्यू स्टोर होगी। आपने यहाँ टेन माइंड में रख लिया। उसके बाद अब ये जो इंस्ट्रक्शन है इसको बड़े ध्यान से देखना है। मैं यहाँ की बजाय यहाँ पर इसको इवेल्यूट करता हूँ और आपने यहाँ देखना है अब है क्या, यहाँ पर एक नम है और नम के साथ प्लस प्लस भी लगा हुआ है और नम के साथ यहाँ इक्वल टू भी लगा हुआ। Now here we have the question कि जो अब ये ऑपरेटर जो इवेल्यूट होगा, सबसे पहले क्या ये वाला पहले इवेल्यूट हो या ये वाला पहले इवेल्यूट हो, पहले कौन सा एग्जीक्यूट होना चाहिए। तो जब नम ने प्लस प्लस को देखा तो प्लस प्लस क्या कह रहा है, हु एम आई, तो I am post increment. तो यहाँ पर क्या हो गया है कि ये जो प्लस प्लस है ये कह रहा है कि ठीक है इंक्रीमेंट बाद में कर लेना, पहले आप दूसरे को सॉल्व कर लो। तो अब दूसरा हमारे पास यहाँ क्या है, इक्वल टू। तो इस केस में क्या हो गया कि ये जो प्लस प्लस है सबसे पहले इसको सॉल्व नहीं करेगा, सबसे पहले ये इक्वल टू को सॉल्व करेगा और इक्वल टू क्या कह रहा है कि जो नम की वैल्यू है वो पी को साइन कर दे। तो नंबर वन पे क्या होना है इस केस में कि जो नम की वैल्यू है पहले पी को साइन हो जानी। अब नम में क्या पड़ा है टेन, तो टेन जो वैल्यू है वो पहले पी को साइन होगी और नंबर टू पे अब ये जो है, ये जो प्लस प्लस है ये नंबर टू पे एग्जीक्यूट होगा। तो नम की वैल्यू पहले असाइन होगी, अब नम की वैल्यू जो वो इंक्रीज होगी। तो अब नम में क्या पड़ा टेन, तो नम की वैल्यू क्या हो जाएगी इलेवन। तो आपने माइंड में रखना है कि अब इस बॉक्स में हमारे पास जो वैल्यू आ चुकी है वो इलेवन आ गई। उसके बाद ये वाला अब हो गया है, आपने बड़े ध्यान से इसको एग्जीक्यूशन को माइंड में रखा है। आप इसको एक बार, दो बार, तीन बार सुन सकते हैं अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है। उसके बाद आपने इस प्रिंट एफ को एग्जीक्यूट करना है।
और ये जो प्रिंट एफ है, यहाँ परसेंटेज डी है, कॉमा नम है, तो नम की वैल्यू क्या है इस वक्त 11 है। तो यहाँ पर अब ये 11 सब्सटीट्यूट करेगा तो आपकी स्क्रीन के ऊपर जो आउटपुट आनी है वो 11 आनी है, और साथ में फिर नेक्स्ट स्टेटमेंट चलेगी प्रिंट एफ है, उसमें भी परसेंटेज डी है और वहाँ पी की वैल्यू है। अब पी की वैल्यू इस केस में 10 है, तो यहाँ ये 10 सब्सटीट्यूट करेगा तो आपकी स्क्रीन के ऊपर 10 आना, 10 आना है यहाँ पर। तो आपकी जो आउटपुट आएगी इस केस में, जो प्रोग्राम हमने ये लेफ्ट हैंड साइड पे लिखा है, इसमें आएगा 11 और 10, ये आपकी आउटकम आने वाली है। अब हम दूसरी साइड की वैल्यूज़ को भी एग्जीक्यूट करेंगे, और दूसरी साइड की वैल्यू को एग्जीक्यूट करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं कि यहाँ पर मैंने इंट और वही मैंने चेंजेस वही करने, इंट पी नाम का एक वेरिएबल लिया मैंने, और जब पी नाम का वेरिएबल लिया तो उसको मैं यहाँ आके चेंज करूँगा, तो यहाँ मैं लिखूंगा p is equal to like this, और ये जो p is equal to plus plus num लिखा आपने, ये हमने चेंजेस किए हैं। तो अब इसके पास भी इवेल्युएट करने के लिए एक प्लस प्लस है और एक इवेल्युएट करने के लिए इसके पास भी एक इक्वल टू भी है। अब इस केस में ये किसको प्रेफरेंस देगा, that we have to check, और एंड में आप एक स्टेटमेंट और लिख दें, that is print F, and आप यहाँ लिखें परसेंटेज डी कॉमा पी। अब आप इसको भी रन करें, और रन करना है तो आप सबसे पहले वेरिएबल्स वगैरह का ध्यान रखें कि वेरिएबल्स कौन-कौन से हैं हमारे पास। सबसे पहले ये वाला चलेगा इंट पी, इंट पी है तो ये क्या करेगा आपके लिए पी नाम का मेमोरी ब्लॉक बनाएगा। फिर इंट नम है तो मान लो ये आपके पास, मैं नया ले लेता हूँ, इसको आप रहने दें। आ, हमारे पास ये नम नाम का ब्लॉक बन गया, एक और ब्लॉक बन गया, दो ब्लॉक हमारे पास बन गए। फिर हम थर्ड स्टेटमेंट में जाएंगे जिसमें हमने num is equal to ten किया है, नम की वैल्यू हमने टेन असाइन कर दी है। अब हम इस स्टेटमेंट को लेते हैं और इसको भी हम यहाँ लिख लेते हैं नीट एंड क्लीन, एंड इसमें क्या है कि कुछ ऐसा है। अब यहाँ पर भी वही क्वेश्चन है कि नम जो है पहले प्लस प्लस को सॉल्व करे या नम जो है पहले इक्वल टू को सॉल्व करे। तो इस केस में आप देखें कि ये जो प्लस प्लस है ये कौन सा ऑपरेटर है, ये प्री इंक्रीमेंट है। और प्री इंक्रीमेंट क्या कहता है कि पहले इंक्रीमेंट करो तो सबसे पहले आपका क्या होगा कि जो नम की वैल्यू है वो इंक्रीज हो जाएगी। तो नम में टेन पड़ा है तो टेन प्लस वन हो गया, क्योंकि इंक्रीमेंट ऑपरेटर बाय वन होता है तो उसमें इलेवन आ गया। और ये जो इलेवन आया है वो नम की वैल्यू हो चुकी है, इंक्रीज हो गई। तो नंबर वन पे ये पहले प्री चला और अब जो नंबर टू पे होगा वो नम की वैल्यू जो है वो असाइन होगी, क्योंकि ये असाइनमेंट ऑपरेटर है। तो अब नम की वैल्यू जो पी को असाइन होगी, तो नम में इलेवन पड़ा है तो अब पी को क्या वैल्यू मिलेगी, वो नम की लेटेस्ट वैल्यू मिलेगी, that is eleven. तो इस केस में आपका पी इलेवन और नम भी इलेवन है।
ये आपने ध्यान रखना है। और जो हमारा ये लेफ्ट हैंड साइड था, इसमें आप देखें कि आपके पास नम की वैल्यू 11 है और पी की वैल्यू 10 है, तो ये हमारे पास डिफरेंस हमें इवेल्युएट होता हुआ दिख रहा है। और अब आप नेक्स्ट स्टेटमेंट में जाएंगे तो वहां प्रिंटफ लिखा है हमने परसेंटेज डी कॉमा नम। तो नम की वैल्यू क्या है इस केस में, नम की वैल्यू हमारे पास 11 है, तो ये क्या करेगा, यहाँ 11 ही सब्सटीट्यूट करेगा, तो आपकी स्क्रीन के ऊपर एक वैल्यू तो 11 आ जाएगी। फिर उसके बाद नेक्स्ट प्रिंटफ चलेगा हमारा परसेंटेज डी कॉमा पी है, और पी की वैल्यू हम देखेंगे तो पी की वैल्यू हमारे पास 11 है और ये पी की वैल्यू यहाँ 11 सब्सटीट्यूट करेगा। तो जब ये पी को प्रिंट करेगा तो 11 11 आएगा। तो इस केस में आपकी जो आउटपुट आई है वो ये आई है 11 11, और जो लेफ्ट साइड हमने जब ये पोस्ट इंक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ किया तो उसकी वैल्यू हमारे पास 11 और 10 आई है। इसका मतलब है कि जब हम इनको कॉम्बिनेशन में यूज़ करते हैं, जब हमारे पास दो ऑपरेटर्स होते हैं तो उसमें से ये पहले और बाद में कौन सा है उसकी प्रेफरेंस दी जाती है। और ये आपने बहुत ध्यान से समझना है, इसको आप एक बार देखें, दो बार देखें, और जो मैंने यहाँ कोड लिखा है इसको हम प्रैक्टिकली भी लिख के देख सकते हैं, राइट। लेकिन ये वीडियो हमारी बड़ी हो जाएगी, या मैं चाहूँगा कि अगर कोई एक्स्ट्रा अगर इसके साथ बन सके तो वो होनी चाहिए। लेकिन ये आपका जो कोड है वो सेम एज it is आना है और इसको आपने माइंड में रखना है और इसको आपने टेस्ट और ट्राई करके भी देखना है, आपकी आउटपुट ऐसे आएगी। बहुत सारी असाइनमेंट्स में ये प्लस प्लस पोस्ट हो या प्री हो, ये यूज़ होते हैं, सो इसको बड़े ध्यान से आपने स्टडी करना है। Thanks for watching.